हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंस्टाग्राम पर नए कमेंट्स को डिलीट करने का तरीका बताऊंगा बिल्कुल इसकीप ना करें तो चलिए मैं लिए चलता हूँ मुबाइल इसक्रीन पर फ्रेंड्स इंस्टाग्राम पर नए कमेंट्स को डिलीट करने के लिए सबसे पहले इंस्टाग्राम एप को ओपन करें तो चलिए ओपन कर लेते हैं ओपन करने के बाद वेट करें तो चलिए वेट कर लेते हैं वेट करने के बाद इस परकार का इंटरफेस खुल कर आएगा इंटरफेस खुलने के बाद अब आप यहाँ पर नीचे की और राइट साइड में नज़र आ रहे प्रोफाइल पिक्चर पर किलिक करें तो चलिए किलिक कर देते हैं किलिक करते ही इस परकार का इंटरफेस खुल कर आएगा इंटरफेस खुलने के बाद अब आप यहाँ पर ओपर की और right side में नज़र आ रहे, 3 lines पर click करें, तो चलिए click कर देते हैं, click करते ही इस परकार का window खुल कर आएगा, window खुलने के बाद अब आप यहां पर 4 नमबर पर नज़र आ रहे, your activity वाले option पर click करें, तो चलिए click कर देते हैं, click करने के बाद wait करें, wait करने के बाद इस परकार का interface अब आप यहाँ पर दूसरे नंबर पर नजर आ रहे कमेंट्स वाले ओक्षण पर क्लिक करें तो चलिए क्लिक कर देते हैं क्लिक करने के बाद स्वेट इस तरीके से आप ने जितने भी हाल ही में नए comments कर रखे हैं वो सभी comments यहां पर देखने को मिल जाएगा तो आप अपने जिस भी comments को delete करना चाहते हैं उस comments के ऊपर उंगली से लोंग प्रेस करें यानि की उंगली से ठोड़ी देर दबा करके रखें तो चलिए दबा करके आपके comments के ठीक right side में ठीक लग जाएगा तो आप तो आपने इतने भी comments कर रखे हैं उनसा भी comments को delete करने के लिए अपने comments के ठीक right side में नजर आ रहे सरकल पर क्लिक करके comment को select करने सेलेक्ट करने के बाद अब आप यहाँ पर नीचे की और नदर आ रहे रेड कलर के डिलीट वाले ओप्सन पर किलिक करें तो चलिए किलिक कर देते हैं किलिक करने के बाद इस परकार का विंडो खुल कर आएगा इस क्रीन के बीचो बीच तो आप यहाँ पर delete वाले option पर click कर दे, तो चलिए click कर देते हैं, click करते ही, थोड़ी देर processing होगा, processing होने के बाद आपका comments delete हो जाएगा, So friends, इन सभी तरीके को इस्तेमाल करके आप Instagram पर अपने नए comments को delete कर सकते हैं, So friends, मेरी यह जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो like, comment और share करें, साथ ही जो नए है सबस्क्राइब करें, और bell icon को दबाएं, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो की notification आप लोगों के प दिलेंगे अगले वीडियो पर